नमस्कार, न्यूज़ प्लस देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ में अविरल। दक्षिण भारत में कोरोना संक्रमण को हटाने के लिए कोरोना मंदिर की स्थापना की गई है। स्थानीय लोगों का कहना है कि प्रकृति नाराज है, इसीलिए कोरोना नाम का संक्रमण फैल रहा है। कोरोना देवी की पूजा पाठ करने से महामारी रुक जाएगी। देखिए ये खास रिपोर्ट।
कोरोना महामारी की दूसरी लहर में हर कोई भयभीत है। कोरोना वायरस से बचने के लिए इंसान हर संभव प्रयास कर रहा है, तो वहीं तमिलनाडु के प्रसिद्ध मंदिर में लोग कोरोना देवी की मूर्ति बनाकर उसकी सुबह शाम विधि विधान से पूजा कर रहे हैं। यह मंदिर तमिलनाडु के कोयम्बटूर में कामचीपुरी अधिनाम का मंदिर है, जहां पर कोरोना देवी को मूर्ति के रूप में आकृति देकर पूजा अर्चना की जा रही है। बता दें कि मंदिर के अधिनियमों ने घातक कोरोना वायरस के प्रकोप के मद्देनजर लोगों को कोविड 19 से बचाने के लिए समर्पित एक कोरोना देवी बनाने और पवित्र करने का फैसला किया है। अधिनाम के प्रभारी शिवलिंगेश्वर का कहना है कि लोगों को विपत्तियों और बीमारियों से बचाने के लिए देवताओं को बनाने की प्रथा प्राचीन समय से चली आ रही है। मंदिर में डेढ़ फीट काले पत्थर की मूर्ति को कोरोना देवी की प्रतिमा मानकर स्थापित किया गया है। लोग प्रतिदिन पूजा पाठ कर रहे हैं और लोगों का कहना है कि कोरोना देवी नाराज हैं, इसीलिए संक्रमण का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। पूजा पाठ करने से देवी प्रसन्न हो जाएंगी तो कोरोना संक्रमण भी रुक जाएगा। आपको बता दें कि तमिलनाडु में ऐसे कई देवता हैं, जैसे कि कोयम्बटूर में जैसे कि कोयम्बटूर में प्लेग मरियम्मन मंदिर है। लोगों का मानना था कि देवताओं ने अतीत में प्लेग और हैजा के प्रकोप के दौरान नागरिकों की रक्षा की थी। पूजा पाठ के बाद स्थानीय स्तर पर प्लेग बीमारी में बेहद गिरावट दिखाई दी थी। इसीलिए लोगों की आस्था है कि कोरोना देवी की पूजा से भी यहाँ संक्रमण कम होगा। Special desk, news plus.